आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
यह है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सोनल। तो आइए देखते हैं आज कुछ खास खबर। एजेंडे के तहत भारत के खिलाफ जारी होती है इंटरनेशनल रैंकिंग। पीएम मोदी के करीबी ने क्यों कही ये बात? भारत की सरकार और प्रेस स्वतंत्रता जैसे मुद्दों पर एजेंडा आधारित रैंकिंग के खिलाफ अब भारत ने नकेल कसने की तैयारी कर ली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मुख्य सलाहकार ने शुक्रवार यानी 26 मई को एक इंटरव्यू के दौरान ग्लोबल एजेंसियों की ओर से भारत को लेकर जारी की जाने वाली एजेंडा आधारित रैंकिंग पर यह बात कही। पीएम नरेंद्र मोदी की आर्थिक सलाहकार परिषद के सदस्य संजीव सान्याल ने कहा कि भारत ने इन मुद्दों पर अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर उठाना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा कि 3-4 फंडिंग एजेंसियां जो दुनिया में अपना एजेंडा चलानी चाहती है, वो इन रैंकिंग को नॉर्थ अटलांटिक के छोटे समूहों से तैयार कराती है। भारत के खिलाफ नैरेटिव गढ़ने की कोशिश। उन्होंने कहा कि ये गलत तरीके से केवल नैरेटिव गढ़ने तक सीमित नहीं है, इसका सीधा और स्पष्ट प्रभाव व्यापार, निवेश और अन्य गतिविधियों पर पड़ता है। हाल ही में रिपोर्ट्स की विदाउट बॉर्डर्स की ओर से जारी new world press freedom index में भारत की रैंकिंग अफगानिस्तान और पाकिस्तान से भी खराब थी। वीडेम इंस्टीट्यूट की एकेडमिक फ्रीडम इंडेक्स में भारत को पाकिस्तान और भूटान से भी नीचे रखा गया था। सान्याल ने कहा कि बीते एक साल में भारत ने विभिन्न बैठकों में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम जैसे संस्थानों की ओर से इस्तेमाल किए जाने वाले वैश्विक सूचकांकों को संकलित करने के तरीकों में खामियों की ओर तुलना खुलकर अपनी बात रखी है। रैंकिंग कैसे डालती है भारत पर असर? उन्होंने कहा कि विश्व बैंक भी इस चर्चा में शामिल है, क्योंकि यह इन थिंक टैंकों से राय लेता है और इसे वर्ल्ड गवर्नेंस इंडेक्स जैसी चीजें में शामिल करता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक world bank, WFP, reporters without borders और वीडेम ने इस टिप्पणी पर जवाब देने पर फिलहाल असमर्थता जताई है। यूएनडीपी ने कहा है कि वो जल्द ही इस पर जवाब देंगे। संजीव सान्याल ने कहा है कि ये ग्लोबल रैंकिंग पर्यावरण, सामाजिक और प्रशासन से जुड़ा फैसले लेते हैं समय अहमियत रखती है। कई इंटरनेशनल बैंक पर्यावरण और सामाजिक और प्रशासन पर आधारित रैंकिंग के हिसाब से लोन सब्सिडी देते हैं। एक सरकारी अधिकारी के अनुसार केंद्रीय सचिवालय में इस मुद्दे को उठाया गया है और इस साल इस मामले को लेकर दर्जनों बैठकें की जा चुकी है। इसी साल आईएमएफ की ओर से फाइनेंशियल डेवलपमेंट इंडेक्स यूएनडीपी की ओर से जेंडर इक्वलिटी और ह्यूमन डेवलपमेंट की रैंकिंग के साथ वर्ल्ड बैंक की ओर से वर्ल्ड वाइड गवर्नेंस इंडिकेटर्स की रैंकिंग जारी की जाती है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। आखिर कांग्रेस पार्टी भारतीय परंपरा और संस्कृति से इतनी नफरत क्यों करती है? अमित शाह। संसद के उद्घाटन को लेकर जारी विवाद के बीच केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री एवं भाजपा के वरिष्ठ नेता अमित शाह ने सेंगोल को लेकर कांग्रेस नेता जयराम रमेश द्वारा दिए गए बयान की कड़ी आलोचना करते हुए सवाल पूछा है कि आखिर कांग्रेस पार्टी भारतीय परंपरा और संस्कृति से इतनी नफरत क्यों करती है। अमित शाह ने शुक्रवार को कांग्रेस पर सेंगोल के अपमान करने का आरोप लगाते हुए कहा कि यह कांग्रेस के मानसिक दिवालियेपन की पराकाष्ठा है। कांग्रेस ने राष्ट्रीय महत्व और देश की आज़ादी से जुड़े एक महत्वपूर्ण तथ्य की अनदेखी करने और उसका अपमान करने का घोर पाप किया। भारत की महान विरासत और परंपराओं की गहरी समझ रखने वाला व्यक्ति ही यह सुनिश्चित कर सकता था कि इस तरह की महत्वपूर्ण घटना को इतिहास में उचित स्थान दिया जाए, जैसा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। उन्होंने आगे कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आजादी के प्रतीक तौर पर 1947 में देश के प्रथम प्रधानमंत्री को सौंपे गए सत्ता हस्तांतरण की प्रतीक सेंगोल को नई संसद में रखे जाने का निर्णय लिया है, जो कि अत्यंत प्रशंसनीय है। अमित शाह ने ट्वीट कर कहा है कि अब कांग्रेस ने एक और शर्मनाक काम किया है। थिरुथुरई अधीनम जो शैव मत का एक पवित्र मठ है, उन्होंने खुद देश की स्वतंत्रता के वक्त सेंगोल की अहमियत के बारे में बताया था। कांग्रेस अब अधीनम मठ के इतिहास को ही फर्जी करार दे रही है। कांग्रेस को अपने व्यवहार पर विचार करना चाहिए। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। सीएम केजरीवाल सर्विस मामले पर अध्यादेश के खिलाफ समर्थन मांगने के लिए केसीआर से मुलाकात करेंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल सर्विस मामले पर केंद्र सरकार के अध्यादेश के खिलाफ समर्थन के लिए तेलंगाना के सीएम केसीआर से मुलाकात करेंगे। आम आदमी पार्टी यानी आपके नेता ने शुक्रवार को ट्वीट करते हुए लिखा कि वह सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के खिलाफ भाजपा सरकार द्वारा पारित असंवैधानिक और अलोकतांत्रिक अध्यादेश के खिलाफ तेलंगाना के सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में एक आदेश पारित किया था, जिसमें दिल्ली सरकार को कानून बनाने और नौकरशाहों को पोस्ट या ट्रांसफर करने की शक्ति दी गई थी। 11 मई को सुप्रीम कोर्ट की 5 न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने एक सर्वसम्मत फैसले में कहा था कि दिल्ली सरकार के पास राष्ट्रीय राजधानी में प्रशासनिक सेवाओं पर विवादी और कार्यकारी शक्तियां हैं। सीएम केजरीवाल अन्य आप नेताओं के साथ अध्यादेश के खिलाफ पार्टी को समर्थन देने के लिए भारत राष्ट्र समिति के अध्यक्ष और तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर से आग्रह करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सीएम केजरीवाल बीआरएस से यह भी अनुरोध करेंगे कि मोदी सरकार द्वारा अध्यादेश को बदलने के लिए संसद में लाए जाने वाले विधेयक का विरोध किया जाए। केसीआर के साथ बैठक आप नेताओं की विभिन्न राज्यों में विभिन्न विपक्षी दलों के नेताओं के साथ होने वाली बैठकों की श्रृंखला में लेटेस्ट होगी। केजरीवाल ने संसद में कांग्रेस का समर्थन हासिल करने के लिए कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और पार्टी नेता राहुल गांधी से भी समय मांगा है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV apps download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए एमएनएस न्यूज पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।